Hey guys, आप देख रहे हैं Tech With Talib और आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं Clickebal thumbnails कैसे बनाएं अपने फ़ोन से। मैं अपने thumbnails Pixellab से बनाता हूं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। थ्री डॉट पर क्लिक करना है, इमेज साइज को यहाँ से हमें चूज़ कर लेना है thumbnail का। नीचे से तीसरे नंबर पे आना है, यहाँ से हमें अपना एक पेज ले लेना है और उसे पूरे स्क्रीन पे फिल कर देना है और उसका कलर चेंज कर लेना है, ब्लैक कलर का कर लेते हैं। फिर हमें प्लस पे क्लिक करना है, नीचे से थर्ड नंबर पे क्लिक करके एक पेज लेना है जिसे हमें राउंड शेप पे कर लेना है और उसे यहाँ पे हमें फिक्स कर देना है कुछ इस तरीके से। अब इन दोनों फ़ोटो को हमें मर्ज कर लेना है। मर्ज करने का मतलब दोनों फ़ोटो को एक कर लेना है। इरेज पे जाना है, राउंड शेप को चूज़ करना है हमें और यहाँ पे इसे राउंड में इरेज कर लेना है जैसा कि मैं कर रहा हूँ। यहाँ पे करना है, गैलरी में जाना है और यहाँ से अपने फ़ोटो को ले लेना है जिसका बैकग्राउंड मैंने पहले से ही रिमूव करके रखा है। फिर हमें नीचे वाले पे टाइप करना है और इसे कॉपी कर लेना है और इसे भी हमें इरेज कर लेना है। इतना हमें इसे इरेज कर लेना है। फिर हमें इस पर क्लिक करना है और फ़ोटो पे क्लिक करके स्ट्रोक पे क्लिक करना है, इसे इनेबल कर लेना है। येलो कलर सेलेक्ट करके इसे हम छः पर रखेंगे। तीनों फ़ोटो को हमें मर्ज कर लेना है। ए पे क्लिक करना है, टेक्स्ट पे जाना है और यहाँ पे हमें इंटर कर लेना है। जैसा कि मेरा thumbnail का टाइटल था ऐसा Clickebal thumbnail कैसे बनाएं, तो सेम वैसा ही मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ। प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और गैलरी में जाके यहाँ से एक फ़ोन का पी एन जी लेना है जो कि मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखा था। फिर प्लस पे क्लिक करना है, गैलरी में जाना है और Pixellab का एक लोगो लेना है।
सेव इमेज पे क्लिक करना है और सेव टू गैलरी पे क्लिक करके इसे सेव कर लेते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना।